अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बढ़िया होंगे, बेहतर होंगे। अब फेस्टिवल सीज़न चल रहा है तो इस दीपावली या कोई भी फेस्टिवल हो, आप ये मिठाई घर पर बना लेंगे बहुत ही आसानी से, क्योंकि इस वीडियो में मैंने ऐसे टिप्स और tricks बताई हैं जिससे कि मार्केट जैसी मिठाई आपके घर पर बन जाएगी और बहुत आसान तरीके से बन जाएगी। ये इतनी ज़्यादा रस से भरी हुई है, एकदम Rasbhari Recipe है, ये आप देख सकते हैं। देखने में जितने ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये खाना खाने में अच्छे हैं। देखो कितना रस में डूबी और कितना बिल्कुल एकदम ना इतना टेस्टी रेसिपी है ना, बहुत ज़्यादा स्वीट और यम्मी रेसिपी है। बस आपको स्किप नहीं करना वीडियो को, क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टिप्स इसमें हैं जिससे कि एकदम बेहतर आपकी रेसिपी बनेगी। सबसे पहले हमको चाशनी तैयार कर लेनी है। आपको क्या करना, जिस भी कप से आप चीनी चीनी लेंगे उसी कप से आपको पानी ऐड करना। मैंने यहाँ पर ये लिया है, तीन कप चीनी ली है, तो मैं तीन कप ही इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। आप दो कप चीनी ले रहे तो दो कप पानी उसमें ऐड कर देना, क्योंकि इन चीज़ों का आपको ध्यान रखिए। क्योंकि क्या होता है, कई बार चाशनी बहुत पतली रह जाती है और कई बार चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। जब गाढ़ी होती है तो वो अच्छे से हमारी रेसिपी में अंदर तक नहीं जाएगी, ठीक है। आप जो भी गुलाब जल, gulabjamun, सॉरी gulabjamun या जो भी कोई स्वीट डिश बना रहे हो, जो चाशनी में आपको डिप करनी है, तो उसमें वो अच्छे से डिप नहीं होगी, चाशनी अंदर तक नहीं बैठेगी और पतली होगी तो भी खाने में टेस्टी नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या है, यहाँ पर थोड़े से मैंने यहाँ पर केसर के आ, केसर के धागे डाल दिए और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर फूड कलर एकदम हलवाई जैसा दिखने में अच्छा लगे, ठीक है। तो फूड कलर है, ऐड कर देना, नहीं तो स्किप कर देना, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है कि आप इलायची इसमें दो तीन इलायची लेना, उसको हल्का सा कूट कर इसमें ऐड कर देना। मेरे पास यहाँ पर इलायची एसेंस वो है तो मैंने वो इसमें ऐड कर लिया, ठीक है। आप कह सकते हो इलायची अर्क, तो वो मैंने इसमें ऐड कर लिया। अब आपको क्या करना है कि इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, आपको इतना पकाना है कि ये चिपचिपा शहद जैसा हो जाए। तार नहीं बनाने, एक तार दो तार की चाशनी, बिल्कुल इतना कि जो ये चिपचिपा हो जाए, जैसे शहद को हम हाथ में लेते हैं ना, जब उसको रब करते हैं तो इस तरह से वो चिप चिपकता हुआ लगे। इसके बाद क्या करना है कि यहाँ पर देखो मैंने क्या किया कि मैंने ये पहले बना लिया था, तैयार कर लिया था, क्योंकि मैं बना रही थी घर के लिए। फिर मैंने सोचा चलो वीडियो बना लेती हूँ, तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें क्या किया। मैंने एक कप लिया था मैदा, उसमें मैंने एक कप ही मिल्क पाउडर लिया है, ठीक है। और उसमें हाफ चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर लेना है आपको, जो केक वगैरह में डालते हैं ना वो, तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हो, बट बेकिंग सोडा ऐड करो तो थोड़ा ऐड करना, उसको चुटकी भर ऐड करना। और बेकिंग पाउडर है तो हाफ चम्मच ले लेना, ठीक है। तो इन सबको अच्छे से मिलाकर मैदा, मिल्क पाउडर और बेकिंग पाउडर, इनको अच्छे से मिलाकर और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका अच्छे से डो तैयार करना, अच्छे से गूंदना है इसको। जैसे हम आटा गूंदते हैं उसी हिसाब से इसको गूंथना है आपको, बट बहुत अच्छे से रब करना क्योंकि बेकिंग पाउडर है उससे थोड़ा सा ना ये ऐसे फ्लफ़ी हो जाएगा, थोड़ा सा आ, जल्दी से इसमें वो जो लस बनता है वो नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा-थोड़ा पानी लेके इसको हल्के हल्के हाथों से इसको रब करना है और अच्छे से इसको रब करने के बाद में अच्छे से इसको मतलब मसलने के बाद में, रब मीन्स मसलने के मतलब अच्छे से मसल लेना है इसको, ठीक है। तो उसके बाद क्या करना है कि इसको आपको रेस्ट पे छोड़ देना है पाँच दस मिनट के लिए, किसी कपड़े से ढककर, किसी कपड़े से ढककर इसको पाँच दस मिनट के लिए साइड में आप रख दीजिए, ठीक है। फिर इतने क्या करना है कि आपको एक कढ़ाई लेनी है, उसमें आपको ऑयल ले लेना है, घी में आपको फ्राई करना है या ऑयल में फ्राई करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर मैंने ऑयल ले लिया, मैं सफोला ऑयल यूज करती हूँ तो वो मैंने इसमें ले लिया। तो वो तब तक मैंने स्लो गैस करके उसको रख दिया तो वो गर्म होगा। अब यहाँ पर मैंने क्या किया कि मैंने यहाँ पर एक चकला ले लिया, उसमें मैं थोड़ा सा घी लगा लिया जिससे चिपके नहीं, और एक बड़ी रोटी जैसे लोई होती है ना उसके हिसाब से, यानी कि इतनी बड़ी रोटी तो नहीं बनती होगी, थोड़ा सा एक्स्ट्रा यानी तीन रो तीन चार रोटियों का जितना आटा होता है इतना इसमें ले लेना है आपको, और इसको अच्छे से बेल लेना है। एक मोटी सी जो रोटी होती है उसके हिसाब से थोड़ा सा मोटा रखना है इसको, और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं क्योंकि ये बहुत फूलेगी बाद में। इसमें हमने बेकिंग पाउडर यूज़ किया है तो वो बहुत अच्छे से ये फूलेगी बाद में। तो आपको एक आ, मोटी सी रोटी के जैसे बना लेना और चारों कोने इन मतलब चारों तरफ से इसको थोड़ा कट कर लेना, क्योंकि हमको इस चौकोर में मैं बना रही हूँ इसको। तो आप शेप कोई भी दे देना, राउंड में दे देना, गोल जैसे गुलाब जल बना, वो गुलाब जल याद रहता है यार मेरे, gulabjamun जैसे हम बनाते हैं ना, तो इस हिसाब से भी आप गोल बना लेना, क्योंकि मैं आगे भी बनाऊंगी, मैं gulabjamun भी बनाऊंगी आगे। तो वो दे ये देखो इनको ऐसे चौकोर आपको कट कर लेना, और ये थोड़ा सा तिरछा हो गया, ऊपर की छोटी हो गई, नीचे की बड़ी हो गई, कोई बात नहीं। <laughs> तो उसके बाद क्या है कि यहाँ पर हमारा तेल गरम हो गया। तो इसमें पहले मैंने एक छोटा सा बोल बना के पहले देख लेना। अब यहाँ पर दूसरी टिप्स ये है कि आप जैसे ही उसमें देखोगे तो वो एकदम से फूल के अगर <clears throat> ऊपर आ रहा है तो इसका मतलब हमारा तेल बहुत ज़्यादा गर्म है और जैसे ही हम इसमें ऐड करेंगे तो ये जल जाएगा, यानी कि ऊपर से बहुत डार्क ब्राउन हो जाएगा, अंदर से कच्चा रहेगा। जब आप कोई भी इस बोल बना के उसमें डालो ना, वो हल्का सा बबल्स आने लगे तो समझ जाओ कि हमारा तेल अब तैयार है। अब क्या करना है कि जैसे ही मैंने इनको ऐड किया, अब आपको हल्के हल्के से बर्तन को हिलाना, जिसमें भी ज़ोर से नहीं हिलाना, नहीं तो तेल गिरेगा और आपके हाथ के ऊपर आ गया तो हाथ जल जाएगा। इसको आपको तेल को हल्के से हिलाना, या तो आप चम्मच से हिला दो या वैसे ही इसको पूरे उसको कढ़ाई को पकड़ के ऐसे थोड़ा सा हिला लेना। इससे क्या है कि जो भी हमारे गुलाबजामुन या जो मैंने ये रसभरी बनाई हैं तो इनके ऊपर से तेल आएगा तो अच्छे से ये फूल जाएंगे। अब देखिए कितने अच्छे से फूला, कलर इनका कितना मस्त आया। यहाँ पर मेरी चा, चाशनी, अब करना क्या है कि आपको ये चाशनी है ना, इसको देख लेना, हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म होना चाहिए और बहुत ठंडा भी नहीं होना चाहिए। ये ये छोटी छोटी बातें होती हैं, छोटी छोटी टिप्स होती हैं, इनकी वजह से हमारी रेसिपी अच्छी भी बन जाती है और ख़राब भी हो जाती है। तो यहाँ पर ना आपको चाशनी को बिल्कुल ठंडा रखना है, ना आपको बहुत ज़्यादा गर्म रखना है, बिल्कुल हल्का हल्का सा जो हम उंगली डालें और हमारी उंगली आराम से उसमें रुक जाए। ये देखिए वो उसमें मैंने चाशनी में डाल दी। अभी मैंने दूसरे दे इनको भी ऐसे इसको आपको हिलाते रहना जिससे कि अच्छे फूले, क्योंकि तेल ऊपर भी आएगा नीचे भी आएगा, तो ये अच्छे ढंग से कलर भी अच्छा आएगा और ये फूल भी जाएंगे। ये देखिए मैंने छोटी मैं एक रोटी के जैसे बनाए और ये देखो फूल के कैसे अच्छी है, एकदम बढ़िया से ऐसे टिक्की से जैसी बन गई यहाँ पर, है ना, कितने अच्छे से फूले हैं ये। तो जितने अच्छे से ये बनेंगे ना उतनी ही इसमें रस, जो चाशनी का रस है वो अच्छे से ऑब्जर्व करेंगी और अच्छे से उसमें फिल होगा चाशनी, ठीक है। उसके बाद अब मैंने यहाँ पर ये कुछ गुलाबजामुन बना लिए, ठीक है, ऐसे गोल उसमें कर लिए अलग अलग वो शेप आपको, आप बेलना का मतलब बेलनाकार मीन्स वो लंबे लंबे से जो बेलन जैसे होते हैं ना, इस तरह से वो बना लेना या ऐसे गोल में बना लेना। इसको ऐसे प्लेट में अगर आप ऐसे हिलाओगे ना तो अच्छे से और ही गोल हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने दोबारा से एक छोटा डाला क्योंकि बीच में मैंने बंद कर दिया, हल्का बबल आए बट वो ऊपर अब तक भी नहीं आया, तो इसका मतलब ये तेल अब अच्छे से रेडी है। आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अब आपको क्या करना है कि तेल को हिलाते रहना है, इस तरह से हिलाते रहना। ये चारों तरफ से अपना आप राउंड में घूमते रहेंगे और जितने राउंड में घूमते रहेंगे उतने अच्छे से ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, सिक जाएंगे, ठीक है। जितने अच्छे से सेकेंगे उतना अच्छे से ये बनेगा। हाँ, फ्लेम को आपको मीडियम रखना, बहुत ज़्यादा लो भी नहीं करना और हाई भी नहीं करना।
ठीक है। अति <clears throat> ये कहते हैं ना कि अति कोई भी चीज़ ही हो, है ना, वो नुकसानदायक होती है। किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल दिया तो ख़राब हो जाएगी और बिल्कुल लूज छोड़ दिया तो भी ख़राब। तो बीच में मीडियम होना ज़रूरी है, लाइफ में भी यही फंडा है। तो ये देखिए अब यहाँ पर मैंने चाशनी में पूरे मेरे जो गुलाबजामुन बनाए और मैंने ये रसभरी बनाई है, ये देखिए।